हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त KULHARI और आप सबका हमारे YouTube channel general knowledge में स्वागत है। दोस्तों अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए। तो दोस्तों आज हमारा टॉपिक है सामान्य विज्ञान। तो चलो दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आज 20 क्वेश्चन सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, सुरक्षा की दृष्टि से खाना पकाने वाली एलपीजी गैस सिलेंडर में क्या भरकर गैस को गंधयुक्त बनाया जाता है? बहुत पर यह प्रश्न पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो उसमें मिलाया जाता है मरकेप्टेन, और इस मरकेप्टेन का एक नाम और होता है जिसको हम थायोल बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रेशर कुकर में खाना कम समय में तैयार होने का कारण है। तो प्रेशर कुकर में खाना है वो कम समय में तैयार हो जाता है क्योंकि इसमें जल का जो क्वथनांक है वो बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से निश्चेतक निश्चेत औषधि नहीं है। तो इनमें है कि जो आइबुप्रोफेन है वो निषेध औषधि नहीं है। नेक्स्ट, यदि किसी पिंड को पृथ्वी से 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड के वेग से फेंका जाए तो पिंड। तो दोस्तों एक चीज़ तो यहाँ पर ध्यान दिए, जो 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड है ये पृथ्वी का पलायन वेग होता है, और इस वेग से अगर हम किसी वस्तु को फेंकते हैं तो वो वस्तु कभी भी क्या है पृथ्वी पर लौट के नहीं आएगी, अर्थात वो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण को पार कर जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? तो सूर्य का प्रकाश है जो पृथ्वी तक पहुंचता है उसमें लगता है उसको 8 मिनट और 20 सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से मिश्र धातु नहीं है। तो जो पारा है वो मिश्र धातु नहीं है, ये एक धातु है जिसका लैटिन नाम होता है हाइड्रोजिरम और प्रतीक होता है एच जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, इमली में पाए जाने वाला अम्ल है। तो दोस्तों इमली में टार्टरिक अम्ल पाया जाता है। जैसे सिट्रिक अम्ल है वो नींबू में पाया जाता है, लैक्टिक अम्ल है वो दही में पाया जाता है, मेलिक अम्ल है वो सेब में पाया जाता है। नेक्स्ट, अक्ष बायोलॉजी में निम्नलिखित में से किसका अध्ययन किया जाता है? तो इसमें किया जाता है बाह्य जो ग्रह होते हैं और अंतरिक्ष होता है उसमें जीवन का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट, एग्रो फॉरेस्ट्री क्या है? तो एग्रो फॉरेस्ट्री है वो कृषि के साथ साथ उसी जो भूमि होती है उस पर काष्ठीय बारहमासी जो वृक्ष होते हैं उनको लगाना होता है। नेक्स्ट, पोजिट्रॉन है एक, तो पोजिट्रॉन क्या होता है? एक धनावेशित इलेक्ट्रॉन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूक्लियॉन नाम सामान्यतः किसके लिए प्रयुक्त होता है? ये प्रश्न भी बहुत पर पूछा जाता है। तो न्यूक्लियॉन में दोनों दो कण होते हैं, वो होते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। नेक्स्ट है, कोई पिंड तब तक विरामावस्था में ही बना रहेगा जब तक उस पर कोई बाह्य बल कार्य नहीं करता, ये कथन किसका है? तो दोस्तों ये कथन है वो न्यूटन का है और ये न्यूटन की जो गति है उसका प्रथम नियम होता है जिसको हम जड़त्व का नियम कहते हैं। नेक्स्ट, जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है? तो जल में तैरना है वो न्यूटन की गति के तृतीय नियम के कारण संभव है। न्यूटन की गति के तीन नियम होते हैं। पहला होता है, पहला जो नियम होता है उसको हम जड़त्व का नियम कहते हैं, दूसरा संवेग संरक्षण का होता है और तीसरा होता है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। नेक्स्ट, माइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो माइकोलॉजी है उसमें कवक का अध्ययन किया जाता है और कवक की जो कोशिका भित्ति होती है वो काइटिन और हेमू हेमिसेल्यूलोज की बनी हुई होती है। नेक्स्ट, प्रत्येक क्रिया के बराबर एवं विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है, यह है, ये न्यूटन की गति है, उसका तृतीय नियम है, न्यूटन की गति विषय का तृतीय नियम। नेक्स्ट, न्यूटन की गति के तीसरे नियम के अनुसार क्रिया तथा प्रतिक्रिया में संबंध बल, देखो संबंध बल होता है वो हमेशा भिन्न भिन्न वस्तुओं पर ही लगे होने चाहिए। नेक्स्ट है, दूरदृष्टि से पीड़ित व्यक्ति के चश्मे में कौन सा लेंस प्रयोग, प्रयोग किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो जो दूरदृष्टि होते हैं उसमें उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है और जो जरा दृष्टि दोष होता है उसमें अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, फूलों के संवर्धन में संवर्धन के विज्ञान को क्या कहते हैं? तो फूलों के संवर्धन विज्ञान को हमें फ्लोरिकल्चर कहते हैं। नेक्स्ट, पर्यावरण का अध्ययन जीव विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो पर्यावरण का अध्ययन होता है वो पारिस्थितिकी के अंदर किया जाता है, ecology. Next, stainless stainless steel एक मिश्र धातु है जबकि वायु है एक। तो जो स्टेनलेस स्टील होती है वो एक मिश्र धातु होती है और वायु एक मिश्रण है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।